हेलो जय हिंद बच्चों, आज हम लोग बात करेंगे जो भी बच्चे क्लास टेंथ में हैं और मॉडल पेपर के बारे में, और कौन सा मॉडल पेपर के बारे में, इंग्लिश, क्योंकि वो बहुत सारे बच्चे टेंशन में है कि इंग्लिश में कौन सा क्वेश्चन पूछेगा, क्या पूछेगा, कैसे मैं लिखूंगा, क्या करूंगा या कैसे लिखूंगी, तो ये सब सवालों के जवाब आज मैं आपको दूंगा। तो मॉडल पेपर सबसे पहले हम जानेंगे कि कौन सा टॉपिक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है, कौन सा टॉपिक हमें ज़्यादा लर्न करना है या कहाँ पे हमें ज़्यादा ध्यान देना है। ये सारी टॉपिक्स के बारे में आज हम डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। क्लास नाइन्थ और टेंथ, जो भी बच्चे क्लास नाइन्थ और टेंथ में है, जो भी बच्चे क्लास नाइन्थ और टेंथ में है, जो भी बच्चे क्लास नाइन्थ और टेंथ में है, उनके लिए आज हम बात करेंगे मॉडल पेपर कि उनका एग्जाम कैसे होने वाला है। क्योंकि टेंथ का आपका बोर्ड एग्जाम है, नाइन्थ वालों का अगर एग्जाम हो रहा होगा तो ठीक है, नहीं हो रहा होगा तो अभी मार्च में होगा, तो उनके लिए भी ये काफ़ी बेनिफिशियल है, प्रिपरेशन है, तैयारी है, ठीक है। तो देखना मॉडल पेपर है, इंग्लिश का है, क्लास टेंथ और नाइन्थ का है, दो हज़ार तेईस चौबीस। जो आपके इसमें मार्क होते हैं वो कितने सा नंबर के होते हैं, सत्तर नंबर के। टाइमिंग कितना होता है, तीन घंटे पंद्रह मिनट का होगा, ठीक है। तो अब इसमें आपके जो क्वेश्चन आंसर आएंगे वो किस तरीके से आएंगे, कौन सा पार्ट हमें ज़्यादा पढ़ना है, ये सारी चीज़ों को हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सेक्शन, कह रहा है सेक्शन या फिर पार्ट ए। सबसे पहले सेक्शन ए पार्ट ए जो आपका होगा वो कितने नंबर का होगा, बीस नंबर का। कौन सा क्वेश्चन कहाँ से पूछेगा हम ये डिस्कशन करेंगे। पहले ध्यान देना वन से लेकर के थ्री तक ये आपके जो क्वेश्चन होंगे पार्ट ए के बीस नंबर के, वो होंगे ऑब्जेक्टिव। क्या होंगे, ऑब्जेक्टिव। मतलब कहने का आशय आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, ओ एम आर मिलेगा जिसमें क्या होते हैं, चार ऑप्शंस होते हैं, एक सर्कल यानी करें गोला भरना होता है, ठीक है। तो इसमें आपके फर्स्ट से लेकर के कहाँ तीन तक जो क्वेश्चन होंगे वो क्या होंगे, आपको क्या रटने की जरूरत है, पढ़ने की जरूरत है, नहीं, ये आपका प्रैक्टिस बेस है। एक आपका पैराग्राफ होगा, क्या होगा, एक आपका पैराग्राफ होगा, ठीक है, एक आपका पैराग्राफ होगा और उस पैराग्राफ या कह सकते हैं पैसेज होगा, उस पैसेज को हम क्या करेंगे, पढ़ेंगे, उस पैसेज को पढ़ेंगे और उसके नीचे दिए गए वन टू और थर्ड क्वेश्चन के क्या करेंगे, आंसर आपको टिक करना है। ये आपको पढ़ना नहीं है, ये आपके प्रैक्टिस बेसिस पे डिपेंड है। अगर आप चाहो तो आपकी किताब में प्रैक्टिस ढेर सारा दिया है, जहां आपका चैप्टर खत्म होता है उसके पीछे देखेंगे तो एक पैराग्राफ होगा, पैराग्राफ के नीचे ढेर सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, वो आपके प्रैक्टिस बेसिस पे है। ये प्रैक्टिस पे डिपेंड है, जितना आप ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे या जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर पाएंगे, जितना ज़्यादा पढ़ पाएंगे वो आप कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर चार से जो आठ तक आता है वो क्या होता है, आपकी ग्रामर का क्वेश्चन होता है। कहाँ का क्वेश्चन होता है, ग्रामर का, जो आपकी ग्रामर से क्वेश्चन होता है कि आपका चौथा, पांचवा, छठा, सातवां और आठवां जो क्वेश्चन होगा ये आपके ग्रामर से क्वेश्चन होगा। तो हम कैसे करेंगे, क्या करेंगे, ग्रामर में ध्यान देना। ग्रामर में जो क्वेश्चन होंगे वो कहाँ से आ सकते हैं? पहला आपका part of speech. Part of speech में कुछ भी दे सकता है। पार्ट ऑफ स्पीच मैं अभी पढ़ा भी रहा हूँ, थोड़ा सा क्लासेस चली भी है। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच में क्या टॉपिक्स पूछता है, कोई सा भी वर्ड पूछ ले। जैसे कह दिया जाए कि पॉइंट आउट नाउन, या कह दिया जाए जैसे राम लिखा है, पूछेगा राम बताओ कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है। कह दिया जाए ऑफ लिखा है, ऑफ कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, या फिर भरने के लिए देगा, ठीक है, क्या करने के लिए देगा, भरने के लिए, फिल द वर्ब भरने के लिए देगा, कंप्लीट द सेंटेंस दे सकता है, रीऑर्डरिंग दे सकता है, ठीक है। इस तरीके से ग्रामर से क्वेश्चन देगा जो आप ग्रामर पढ़े हैं। आपने ग्रामर काफी अच्छे से पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो आप इसी क्या है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं ग्रामर का आपको क्या करूंगा, प्लेलिस्ट दे दूंगा, आप लोग वहां से जाकर के देख सकते हैं। मैंने क्या है पैसिव वॉइस पढ़ा दिया, नरेशन पढ़ा दिया, पार्ट्स ऑफ स्पीच के कुछ पार्ट्स पढ़ाए हैं, वर्ब पढ़ा दिए कैसे फील करना है, प्रीपोजिशन पढ़ा दिया, ये सारे टॉपिक्स पढ़ा दिया गया है, तो आप लोग वहां से जाकर के देख सकते हैं। तो ध्यान देना ये आपका चार से एट तक कौन सा क्वेश्चन होगा ग्रामर का। उसके बाद जो आता है नाइन से लेकर के टेन, नाइन और टेन, नाइन और टेन फिर एक ये पैसेज बेस पे है, आपको पैसेज को पढ़ना है और पैसेज के पढ़ करके नाइन और टेंथ नंबर के क्वेश्चन का क्या करना है, आंसर देना है। नाइन्थ और टेंथ नंबर का क्या करना है, क्वेश्चन के आंसर देना है, ठीक है। अब इसके बाद ये जो आपके कहाँ से आ सकता है, किताब से भी आ सकता है और कहीं अदर जगह से भी आ सकता है। अब क्वेश्चन नंबर जो ग्यारह से लेकर के कहाँ तक होगा, तेरह तक। क्वेश्चन नंबर ग्यारह जो तेरह ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा, ये आपका प्रोज जो आप किताब पढ़ते हैं, प्रोज जो आप किताब पढ़ते हैं प्रोज, उससे लिया गया है, यानी ग्यारह, बारह और तेरह। क्वेश्चन नंबर जो ग्यारह, बारह, तेरह आएगा वो आपके कहाँ से आएगा, प्रोज से आएगा। जो प्रोज आपका चैप्टर है उससे आपका क्या होगा, ग्यारह और बारह और क्या है तेरह नंबर क्वेश्चन आएगा। आप देखोगे किताब के लास्ट में क्या दिया है, आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए गए हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए गए हैं, उन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आपको क्या करना है, करना है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करना ही करना है, पढ़ना ही पढ़ना है, क्योंकि वहीं से आपका क्या करता है ये क्वेश्चन पूछता है। ध्यान देना इस चीज को, ठीक है। तो ग्यारह, बारह, तेरह जो क्वेश्चन होगा वो प्रोज से होगा, आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा। उसके बाद उसके बाद चौदह और पंद्रह, क्वेश्चन नंबर चौदह और पंद्रह ये आपका किससे होगा, पोएट्री से। किससे दिया जाएगा, पोएट्री से। एक पोयम लिखा रहेगा और उस पोयम के नीचे क्या किया जाएगा, दो क्वेश्चन दे दिया जाएगा, जो होगा क्वेश्चन नंबर चौदह और पंद्रह। उसमें से सही ऑप्शंस को ढूंढ करके क्या करना है, टिक लगाना है, ठीक है। उसके बाद आपका कितना आता है, सोलह से लेकर के बीस तक। ये जो क्वेश्चन होंगे आपके कहाँ से होंगे, सप्लीमेंट्री से। कह रहा है कि ये क्वेश्चन आपके कहाँ से होंगे, सप्लीमेंट्री से। ये क्वेश्चन होंगे जो आपके सप्लीमेंट्री से, सप्लीमेंट्री से, सप्लीमेंट्री लास्ट आपका जो है वो दिया होगा, चार पाँच सात आठ चैप्टर कहानी दिया होगा, उसमें से लेकर के सोलह सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस और बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए होंगे। तो जब आप किताब पढ़ते हैं, किताब के लास्ट में देखेंगे जहां एग्जाम ओरिएंट क्वेश्चन दिए गए हैं, चाहे यूपी बोर्ड के हों चाहे सीबीएसई बोर्ड के, वहां से आपका क्या होता है, ये क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो इतने थे आपके बीस नंबर के क्वेश्चन जो आपके सेक्शन ए में आते हैं। सेक्शन ए में इतने क्वेश्चन आते हैं। जो कुछ क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस बेसिस पे डिपेंड है, जैसे मैंने आपको बताया प्रैक्टिस प्रैक्टिस पे क्या डिपेंड है। पहला एक से तीन, फिर ग्यारह से तेरह प्रोज, सॉरी नहीं पैसेज नौ दस, ये आपका चार से आठ आपका ग्रामर होता है, एक से तीन आपका पैराग्राफ हो गया, फिर नौ दस पैसेज होगा, ग्यारह बारह आपका कहाँ से आएगा, प्रोज से आएगा, ग्यारह से तेरह, फिर चौदह पंद्रह कहाँ से आएगा, पोएट्री से एक पोएम लिखा रहेगा, उसके नीचे आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए रहेंगे, जो मैंने पढ़ाते समय बताया भी है कि आप लोग इन सब चीज़ों को प्रैक्टिस करना है तो करना है। फिर सोलह और बीस, सोलह से बीस लेकर के कहाँ सप्लीमेंट्री का क्वेश्चन होगा, ठीक है। अब उसके बाद आता है सेक्शन या कह सकते हैं पार्ट बी, सेक्शन या पार्ट बी। अब ये सेक्शन क्या है कि बी या फिर पार्ट बी में क्वेश्चन कहाँ से आते हैं, क्या क्या करना है, तो ध्यान देना। पहला जो क्वेश्चन होगा पार्ट एक बी का, वो होगा passage, read the passage, passage को पढ़ना है, जो आपका टोटल कितने नंबर का होगा, सात नंबर का, सात नंबर का होगा। पैसेज को आपको पढ़ना है फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ। फोर्थ क्वेश्चन एक नंबर का, बाकी ये सब दो दो नंबर के क्वेश्चन रहेंगे, जो आपकी ये भी प्रैक्टिस बेसिस पे डिपेंड है। तो सात नंबर का जो क्वेश्चन होगा, आपको कहीं से लर्न नहीं करना है कि रटना है, दिमाग खराब हो रहा है, पूरा रटना है, जितना मिले उतना रटो, नहीं, रटना नहीं है। ये क्या करना है, ये प्रैक्टिस बेसिस पे डिपेंड है। पैसेज आपका एक पैराग्राफ दिया रहेगा, उसके नीचे आपको चार पांच क्वेश्चन मिलेंगे, जो आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, ठीक है। उसके बाद दूसरा टॉपिक आता है, दूसरा जो आपका है राइटिंग से है। राइटिंग मतलब कि कहने का आशय एप्लीकेशन होगा, एप्लीकेशन होगा या फिर क्या होगा, लेटर होगा। मैंने आपको बताया है पिछले वीडियो में कि कौन सा एप्लीकेशन या लेटर सबसे ज़्यादा नाइन्थ और टेंथ के पेपर में पूछा जाता है, मैंने ये बता दिया है। चार पांच बताए हैं जो आपके चार नंबर का आएगा, अगर आप उसे पढ़ लेते हैं, अच्छे से लिख लेते हैं, फॉर्मेट सहित मैंने बताया है। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं वो लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से देख सकते हैं, ठीक है। देख लीजिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। मैंने बताया चार एप्लीकेशन आपको बताया, अगर वो चारों आप तैयार कर लेते हैं तो एक को पेपर में फंस जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका ऐसे होता है। ऐसे भी मैंने आपको टॉपिक्स पे बताया है कौन कौन से टॉपिक्स पे ज़्यादा पूछता है आज के टाइम में। तो ऐसे जो होगा आपका कितने नंबर का होगा, छः नंबर का। तो ये सात, चार और छः कितने हो गए, सत्रह नंबर। सत्रह नंबर अगर आप इस कंफर्म कर लें, एकदम कंफर्म। मैंने ये कंफर्म बता दिया, ये भी कंफर्म बता दिया। इसमें आपको प्रैक्टिस बेसिस पे डिपेंड है। तो आपकी ये सत्रह नंबर कितने हो गए, पक्के हो गए। नहीं सत्रह तो कम से कम पंद्रह, सत्रह में से कितने, पंद्रह, ठीक है। ये चीज़ें आप लोग क्या करिएगा, मेंटेन करिएगा, कम से कम सत्रह में से पंद्रह नंबर। एप्लीकेशन लेटर कौन कौन सा आएगा, मैंने कंफर्मली बता दिया। ऐसे क्या आएगा, मैंने कंफर्मली बता दिया। पैसेज आपको क्या है, प्रैक्टिस बेसिस पे डिपेंड है, आप जितना अच्छे से लिखेंगे उतना अच्छा आपको नंबर मिलेगा। अब क्वेश्चन नंबर क्या आता है, चार। क्वेश्चन नंबर चार जो है, चार के बाद जो आते हैं वो क्या है, ग्रामर बेसिस पे जो मैंने पढ़ाया है। क्वेश्चन नंबर चार में ए जो होगा वो होगा आपका नरेशन, मैंने पूरा आपको पढ़ा रखा है, आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए, नरेशन या डायरेक्ट इनडायरेक्ट के नाम से एक आपका प्लेलिस्ट होगा, उसमें आप देखिए जो दो नंबर का क्वेश्चन होगा, ठीक है। सिक्स बी होगा, बी आपका पैसिव वॉइस होगा जो मैंने आपको बताया है। पैसिव वॉइस, पैसिव वॉइस हो सकता है, ठीक है, अफर्मेटिव से निगेटिव हो सकता है, अफर्मेटिव टू निगेटिव हो सकता है, ठीक है, असर्टिव से इंट्रोगेटिव हो सकता है, मैंने ये भी पढ़ाया है। असर्टिव से क्या हो सकता है, इंट्रोगेटिव हो सकता है, असर्टिव टू इंट्रोगेटिव हो सकता है। इन सब टॉपिक को मैंने पढ़ाया है, जो कितने नंबर का आएगा, दो नंबर का, पूरे ग्रामर मैंने बता रखा है। सेक्शन सी, सॉरी फोर का सी, फोर का सी जो है वो क्या है, पंचुएट, पंचुएट, पंचुएट कितने नंबर का आएगा, दो नंबर का, जो सबसे ज्यादा नरेशन से सेंटेंसेस पूछता है। फिर डी आपका क्या आता है, ट्रांसलेशन, क्या आएगा, ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन मैंने ढेर सारे बता रखे हैं और उस पर अभी भी और वीडियो में बनाना जारी रखा हूँ, मैं बना रहा हूँ। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो ट्रांसलेशन का एक प्लेलिस्ट होगा, उसमें से जाइए, मैंने बड़े बड़े पैराग्राफ्स को कैसे ट्रांसलेट करते हैं बहुत ईजी वे में बताया है, आप लोग उसे देखिए। नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, लेकिन अब देख लीजिए ताकि आपका चार नंबर ये कंफर्म हो जाए। तो मैंने नरेशन पढ़ा रखा, पैसिव वॉइस पढ़ा रखा, पंचुएट पढ़ा रखा और ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन तो मैंने बहुत ही ईजी तरीके से बताया, आप चार नंबर आसानी से ले सकते हैं। तो सत्रह ये हो गया, सत्रह दो उन्नीस, उन्नीस दो इक्कीस, इक्कीस दो तेईस, तेईस चार सत्ताईस नंबर, सत्ताईस नंबर की ये आपके क्या हो गए, क्वेश्चन हो गए, जो आपके चार तक सत्ताईस नंबर के हो गए, ठीक है। और बीस वो सैंतालीस हो गए आपके टोटल। अब नेक्स्ट टॉपिक जो है पांचवा, पांचवा जो है वो आपका कहाँ से आता है, लिटरेचर से। पांचवा से जो क्वेश्चन आएगा लिटरेचर से, तो पांचवा जो क्वेश्चन होगा और छठा क्वेश्चन होगा, पांचवा और छठा क्वेश्चन ध्यान देना, ये दोनों क्वेश्चन आपके कहाँ से आएंगे, प्रोज से। पहले समझ लेते हैं, ये दोनों क्वेश्चन आपके कहाँ से आएंगे, प्रोज से। पांचवा और छठा क्वेश्चन कहाँ से आएंगे, प्रोज से, जो होंगे आपके दस नंबर के। तो प्रोज से दस नंबर के क्वेश्चन यहाँ हो गए। और अभी मैंने पीछे भी बताया था प्रोज से कौन सा क्वेश्चन पूछेगा, प्रोज से क्या पूछेगा, ग्यारह बारह तेरह, ये तीन नंबर का क्वेश्चन ये हो गया, ग्यारह बारह तेरह, तो कितने हो गए, दस तीन तेरह नंबर के क्वेश्चन हो गए प्रोज से। ध्यान देना, प्रोज से तेरह नंबर के क्वेश्चन हो गए। तो पांचवा में क्या होगा, पांचवा में आपके ऑप्शनल होंगे ए बी, ठीक है, और इनमें दो दो क्वेश्चन होगा, आर करके ए में आर करके दो क्वेश्चन, बी में आर करके दो क्वेश्चन। प्रत्येक क्वेश्चन कितने नंबर का होगा, तीन तीन, दो क्वेश्चन करने रहेंगे, टोटल दो क्वेश्चन करने नहीं, कितने आएंगे, छह नंबर के। कितने आएंगे, छह नंबर के। ऑप्शनल होंगे आपके, प्रोज से होगा, शॉर्ट आंसर है ये, ठीक है। उसके बाद छठा में आपका ए और बी दो क्वेश्चन होंगे, ए आर बी दोनों में से एक करना रहेगा आपका। टोटल कितने नंबर का रहेगा, चार नंबर का। कितने नंबर का रहेगा, चार नंबर का। तो छः चार दस और तीन आपके ऑब्जेक्टिव, टोटल कितने हो गए, तेरह नंबर के। तो तेरह नंबर के क्वेश्चन आपको प्रोज से पढ़ने हैं, जो क्वेश्चन आंसर याद करने हैं। मैं भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जितने भी होंगे मैं आपको डिस्कशन करके बता दूंगा कि हाँ है यही आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, क्लास नाइन्थ या टेंथ के लिए जो भी है। फिर उसके बाद आता है आपका सातवां क्वेश्चन आता है, जो अब यहाँ पे आपको सिर्फ लर्न करना है और प्रैक्टिस करना है। सातवां क्वेश्चन और आठवां क्वेश्चन, ये दोनों क्वेश्चन आपके कहाँ से आएंगे, पोएट्री से। ये दोनों क्वेश्चन आपके कहाँ से आएंगे, पोएट्री से। दोनों क्वेश्चन आपके कहाँ से पूछे जाएंगे, पोएट्री से। तो पोएट्री से पूछा जाएगा, तो पोएट्री से आपका क्वेश्चन जो आएगा वो आएगा छह नंबर का। कितने नंबर का, छह नंबर का। तो आप लोग इसे प्रैक्टिस करेंगे क्या, एक फोर लाइन का पोएम आता है, फोर लाइन पोएम जो बहुत ही सरल है, आप लोग इसे आसानी से याद कर सकते हैं। सातवां फोर लाइन का पोएम आपका तीन नंबर का क्वेश्चन होगा और कम से कम दो पोएम आप लोग याद करिएगा, चार चार लाइन का दो पोएम, कोई सा भी दो पोएम याद कर लीजिए, क्या पता एक पेपर में आपका आ जाए। जो अभी बताया मैंने पोएट्री से, उसमें आ गया, मैंने अभी हाल ही में बताया कि पोएट्री से कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपका पोएम लिखा रहेगा, उसके नीचे दो क्वेश्चन दिए रहेंगे, क्या पता जो आप पोएम याद किए हो वही यहाँ आ जाए। तो इसलिए ऑप्शनल में आप हमेशा दो पोएम याद करेंगे, चार चार लाइन का बहुत छोटा ही तो है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ में आपको क्या आता है, सेंट्रल आइडिया। कक्षा दस में है या फिर आप आठ में है तो सेंट्रल आइडिया आपको आएगा ही। कौन कौन सा आएगा मैं ये आपको अभी बता दूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। सेंट्रल आइडिया कौन कौन सा आएगा, इसके बाद जो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करके क्या आएगी वीडियो आएगी, तो उसमें आप लोग जरूर देखिएगा कि कौन कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सेंट्रल आइडिया आपको मैं आपको दो बता दूंगा कंफर्मली, उन्हीं में से कोई ना कोई एक आ जाएगा जो आपका कितने नंबर का होगा, तीन नंबर का, ठीक है। ये सात और आठ कितने कहाँ से हो गया, पोएट्री से। अब उसके बाद क्वेश्चन नंबर जो आपके आते हैं नौ और दस, नौ और दस आपका कह रहा है सप्लीमेंट्री से, कहाँ से आएंगे आपके, supply sorry S U double P L E supplementary से कह रहा है। अब जो आपके नौवां और दसवां क्वेश्चन होंगे वो कहाँ से आएंगे, सप्लीमेंट्री से। क्वेश्चन कितने नंबर के होंगे, सात नंबर के। कितने नंबर के होंगे, सात नंबर के। तो नौवां जो क्वेश्चन होगा उसमें आपके दो क्वेश्चन होंगे ए और बी करके। ये आपका क्या होगा, शॉर्ट आंसर होगा, दोनों में से कोई एक करना रहेगा, तीन नंबर का जो आपका सप्लीमेंट्री से आएगा। दसवां क्वेश्चन ये लॉन्ग क्वेश्चन होगा, इसमें भी ऑप्शन ए और बी मिलेंगे, जो आपका कितने नंबर का होगा, चार नंबर का, दोनों में से कोई एक करना रहेगा, ठीक है। तो ये थे आपके क्या टोटल मॉडल पेपर, इस तरीके से आपका क्वेश्चन पूछेगा। तो सप्लीमेंट्री में मैंने यहाँ बताया कितने, चार सात नंबर का यहाँ, और ऑब्जेक्टिव में कितना बताया, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, यानी पाँच, तो सात पाँच कितने हो गए, बारह। यहाँ कितना बताया, छः, और यहाँ पे ऑब्जेक्टिव में दो, तो छः दो आठ। तो ध्यान देना आठ नंबर आपके क्या है पोइट्री से, तेरह नंबर आपके प्रोज से, और सत्रह बारह नंबर आपके सप्लीमेंट्री से। इतना आपको प्रिपरेशन करना है, तैयार करना है, ठीक है। तब जाकर के आप कितने सेवेंटी नंबर्स क्रॉस करेंगे, नहीं सेवेंटी तो कम से कम सिक्सटी फाइव आप कंफर्म मान के चलिए। इस तरीके से प्रिपरेशन करिए। साथ ही साथ आपकी राइटिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। अब हम जो नेक्स्ट वीडियो आएगा अभी हाल ही में थोड़ी देर बाद, वो होगा जो आपकी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्लास टेंथ बोर्ड के जो इंग्लिश पेपर है, क्लास टेंथ कह रहा जो इंग्लिश पेपर है, आप लोग काफ़ी कंफ्यूजन में है कौन सा क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा जाएगा। इसमें क्या होंगे आपके क्लास टेंथ इंग्लिश के होंगे, चाहे वो ग्रामर हो चाहे जो हो। इसका हम क्या करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। और जो भी बच्चे देख रहे हैं, अगर Telegram Channel को नहीं ज्वाइन किए हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी पीडीएफ्स होंगे, चीज़ें होंगी, मैं आपको वहाँ पे क्या करूँगा, डाल दूंगा, ताकि आप लोग आसानी से उसे देख सकें, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, क्या क्या कैसे कैसे आपको पढ़ना है, कैसे कैसे लिखना है। मैंने अभी तो सिर्फ आपको ये टॉपिक्स बताया, आप कक्षा दस में है, पहली बार आप बोर्ड का एग्जाम दे रहे हैं, तो किस तरीके से कॉपी लिखना है ये भी आपको चीज़ों को भी बताया जाएगा। तो आप लोग इस वीडियो को नज़रअंदाज ना करें, कम से कम पूरा सही से देखें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।